केहू जासूस कहे, केहू कहे पबजी इनका मानवा में, सीमा के मानवा में चलता ना जाने का विचार इनका मानवा में, चलता ना जाने का विचार।
हम भारतवासियों का वही प्रेम, वही सद्भाव, वही स्नेह है जो आज सीमा सुरक्षित हैं। अन्यथा हमारे अंदर दुराचार और मानवता के विहीन सोच होती, काश पाकिस्तान में सीमा होती तो शायद कट जाती। कोई भौजाई कहता है, कोई जासूस कहता है, मगर ये seema Haider को सचिन पत्नी समझता है।
हाँ।
बनी सन से भरी अब तो कहानी seema Haider की, मगर इस प्रेम युगलों का, सीमा और हैदर, मगर इस प्रेम युगलों का तो शायद दिल तड़पता है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हम्म। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे। मैं तेज प्रताप। दोस्तों, हमारी मौजूदगी है अंबेडकर नगर ज़िले में और अंबेडकर नगर ज़िले में अ, सोशल मीडिया के प्यार पे थोड़ा सा प्रकाश डालेंगे। क्योंकि जो है सोशल मीडिया से किसी को पबजी से प्यार होता है, किसी को इंस्टाग्राम से होता है, कोई फेसबुक से प्यार कर लेता है और प्यार चलता कितने दिन तक है। लोग जो है अ, कोई पाकिस्तान से कई सरहदों को पार करके चला आता है इंडिया में, कोई पोलैंड से आ जा रहा है। देश में भी कई ऐसे तमाम मुद्दे हैं जो कि Facebook, Instagram, social media platform से प्यार होता है। इसी प्रकरण से संबंधित अंबेडकर नगर जनपद के कुछ कलाकार हमारे साथ जुड़ने वाले हैं। हम इनसे खास बातचीत करेंगे कि इन लोगों की क्या है राय seema Haider से संबंधित। तो सबसे पहले स्वागत करेंगे आपका और शुभ नाम जानना चाहेंगे।
नमस्कार, और जितने भी दर्शक दर्शक मुझे देख रहे हैं उनको सादर नमन, वंदन, अभिनंदन है। मेरा नाम सिंगर विजय नारायण साहू है, जो अम्बेडकर नगर से हूँ मैं, और ग्राम आशाजीतपुर कला मेरे गांव का नाम है।
जी। जी।
विजय नारायण साहू के नाम से जानते हैं। और आप सभी ने, जैसे भैया ने बताया, प्यार गूगल से, पबजी से, डिजिटल ज़माना है, तो प्यार के भी प्रकार भी तमाम हो गए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
जबकि किसी को गूगल से, पबजी से, फेसबुक से, व्हाट्सएप से, तमाम डिजिटल तरीके के प्रेम भी नाना प्रकार के हो गए हैं।
हम्म।
जबकि सच में अगर देखा जाए तो प्यार एक पावन और पवित्र शब्द है, जिसका कोई गूगल और पबजी से कोई मेल नहीं है। प्रेम एक ऐसा शब्द और पवित्र पावन शब्द है जिसको ना वाणी से व्यक्त किया जा सकता है, ना स्पर्श से पता लगाया जा सकता है। प्रेम एक एहसास है जो अपनी आत्मा से महसूस किया जा सकता है। प्यार वो चीज़ है, पर यहाँ प्रेम रेम नहीं है।
अच्छा, अक्सर जो प्रेम हो रहा है आज के दौर में, वो कहीं ना कहीं एक जोड़ी को, मेल फीमेल जोड़ी को हो रहा है।
जी। जी।
वो शादी कर रहे हैं, शादी कुछ ही समय तक चल रही है।
जी।
ऐसे में एक प्रकरण सामने आया है seema Haider का।
जी।
सीमा पाकिस्तान से पबजी से उनको प्यार होता है सचिन से।
तीन तीन सीमाओं को लांग करके सीमा आती है भारत में चार बच्चों के साथ, इस पे आपकी क्या राय है?
मेरी यही राय है, जैसा मैंने अभी आपको प्रेम के विषय में एक बता ही दिया बड़े छोटे शब्दों में कि प्रेम अपनी आत्मा से जो है किया जा सकता है, ना बता के और न कह के, न मेरे पास शब्द है और हम मुझे जहाँ तक जानकारी किसी के पास भी प्रेम शब्द का कोई शब्द नहीं जो व्यक्त कर सके।
हम्म। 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 अच्छा, सीमा का जो प्रेम है उस पे क्या कहेंगे आप?
सीमा के प्रेम पर मुझे जैसे पूरी दुनिया संशय में है, पूरा देश संशय में है, तो मैं भी उसी संशय में हूँ, क्योंकि और आपने देखा भी होगा कोई प्यार हाँ।
हम्म। आप किस नज़रिए से देखते हैं? हम्म। जैसे संशय में सभी लोग हैं, लेकिन कुछ न कुछ डिसीजन पे है, कुछ न कुछ लोगों का मानना है, उनका नजरिया है, आपका क्या नजरिया है?
मैं भी उसी नज़रिए पे ही आ रहा हूँ। इस पे मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि सीमा प्रेमिका भी हो सकती है, सीमा जासूस भी हो सकती है, सीमा गद्दार भी हो सकती है, सीमा सचमुच में प्रेमी हो सकती है।
अच्छा, सीमा अगर जो कुछ भी आप बता रहे हैं, सीमा अगर प्रेमिका होती है तो भी सीमा का हथियार प्रेम ही है।
हाँ।
सीमा अगर जासूस होती है तो भी सीमा का हथियार प्रेम ही है। सीमा कुछ भी साबित होती है लेकिन उसका हथियार प्रेम ही है। और प्रेम के जाल में अक्सर भारतीय फंस क्यों जाते हैं?
मैं आपको बता दूं कि प्रेम एक ऐसा हथियार है दुनिया में, इस पूरी दुनिया में, हम आप परमाणु बम कहते हैं ना, पूरी दुनिया लय हो जाएगी, मार देंगे।
हम्म। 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 हम्म।
परमाणु बम में उतनी ताकत नहीं है जितनी ताकत प्रेम में है। आज वही ताकत हम भारतवासियों का वही प्रेम, वही सद्भाव, वही स्नेह है जो आज सीमा सुरक्षित हैं। अन्यथा हमारे अंदर दुराचार और मानवता के विहीन सोच होती, काश पाकिस्तान में सीमा होती तो शायद कट जाती।
हम्म। हम्म।
जिस तरह का हम लोगों में व्यवहार वहाँ के हिंदुओं पे आपने सुना हो।
अरे यहाँ की भी तो एक अंजू गई है पाकिस्तान में।
बता रहा हूँ, बता रहा हूँ, उन पर भी आ रहा हूँ मैं।
हम्म।
यहाँ से अंजू गई हैं, हम तो उनसे मिले नहीं ना, हम सीमा से ही मिले हैं।
हम्म। हम्म।
न्यूज़ के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से सुनते हैं आप भी, हम भी, और आप तो एक एज ए न्यूज़ रिपोर्टर हैं भी।
हम्म। हम्म।
तो उनकी जो दुर्दशा हो रही है ना, वो बयान कर रही हैं।
हम्म।
उनकी हालत ख़राब है वहाँ पे, और यहाँ सीमा हीरोइन बनी मुस्करा रही है।
हम्म। हम्म।
ये हमारे भारत और पाकिस्तान में फ़र्क।
अच्छा, seema Haider पे कुछ लाइनें हैं आपकी?
हाँ, seema Haider पे लाइन है, बड़ी खूबसूरत लाइन है, शायद अच्छा लगे आप सभी को। और मैं चाहता हूँ यदि अच्छा लगेगा तो हमारे भैया के चैनल को कमेंट कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा।
हाँ। कमेंट करके ज़रूर दे।
और मेरा नाम विजय नारायण साहू है, मेरा चैनल भी यूट्यूब पे विजय नारायण साहू के नाम से, उस पर जाइएगा और मुझे आशीर्वाद प्यार दुलार जरूर दीजिएगा।
हम्म हम्म। जी।
और seema Haider के बारे में आपको बता रहा हूँ, उन पर कुछ लेखनी मेरी है।
जी जी जी।
<clears throat>
प्रस्तुत करें।
कोई भौजाई कहता है, कोई जासूस कहता है, इस seema Haider को कोई जासूस जी, कुमार विश्वास जी की कविता है और कुमार विश्वास जी का मैं फ़ैन भी हूँ।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। कुमार विश्वास के अंदाज में हैं आप? हम्म हम्म। हम्म हम्म।
<clears throat> Kumar विश्वास जी के शायद कुछ अंश को अगर मैं पा सकूँ तो मेरा बड़ा बड़प्पन होगा और बड़ा ही ईश्वर का आशीर्वाद और दर्शकों का आशीर्वाद होगा।
जी जी जी। जी जी जी।
तो आते हैं seema Haider पर।
हाँ।
कोई भौजाई कहता है, कोई जासूस कहता है, मगर ये seema Haider को सचिन पत्नी समझता है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
आप लोग इस लाइन को समझ ही गए होंगे, कोई जासूस कोई पत्नी, लेकिन सीमा सच सीमा को सचिन पत्नी समझता है।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
<clears throat> अगली लाइन।
अच्छा, दोनों दोनों के उम्र में कुछ अंतर है?
हाँ, दोनों की उम्र में देखने में भी लगता है और बताया भी गया है कि सचिन छोटा है, पर जैसा कि मुझे लगता है कि शायद आधे आध का फासला है और शायद मान लीजिए थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो, लेकिन फासला अधिक है।
हाँ। कितना छोटा बड़ा? आधे आध का फासला है। हाँ। हम्म हम्म।
लेकिन अब जहाँ प्रेम की बात आती है तो प्रेम कोई फासलों का मोहताज नहीं होता है, किसी फासले का मोहताज नहीं होता।
नहीं होता है।
प्रेम प्रेम होता है, कभी भी किसी वक्त किसी से भी हो सकता है।
हाँ। हाँ।
मुझे आपसे भी प्रेम हो सकता है, प्रेम वो शब्द है।
हाँ।
अपनी माँ से प्रेम होता, अपने बाप से प्रेम होता, अपने भाई से प्रेम होता, पति पत्नी का प्रेम। प्रेम के अलग अलग दायरे होते हैं, प्रेम की अलग अलग गरिमा होती है, अलग अलग निगाहें, अलग अलग मतलब प्रेम करने के तरीके और अलग अलग जो है प्रेम का जो है सौहार्द होता है।
प्रेम का कोई दायरा ही नहीं होता है। हाँ। हाँ।
मेरे कहने का मतलब ये है, दायरा कभी हो ही नहीं सकता।
हाँ हाँ। अगर दायरा होता तो सीमा जो है पाकिस्तान से हिंदुस्तान कैसे आती?
नहीं नहीं, दायरा नहीं, दायरा नहीं, प्रेम की अलग अलग परिभाषा और अलग अलग जो है मायने होता है।
जी। जी।
प्रेम तो अनंत है, प्रेम का प्रेम का रूप अलग अलग है, यही तो हम बता रहे हैं।
प्रेम का अलग अलग रूप होता है, इसको कह सकते हैं। जी जी।
और प्रेम प्रेम किसी दायरे में नहीं हो सकता, क्योंकि प्रेम में सारी दुनिया समेट है।
चलिए चलिए seema Haider के बारे में आए जी।
आगे की लाइन बोलते हैं। <clears throat> तो कोई भौजाई कहता है, कोई जासूस कहता है, मगर ये seema Haider को सचिन पत्नी समझता है।
हाँ।
बनी संशय भरी अब तो कहानी seema Haider की, मगर इस प्रेम युगलों का, सीमा और हैदर, मगर इस प्रेम युगलों का तो शायद दिल तड़पता है, मगर इस प्रेम युगलों का तो शायद दिल तड़पता है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
और अगली लाइन है,
हम्म।
मोहब्बत है ये सीमा का या कोई चाल है उसकी, समझ पाया नहीं अब तक कोई क्या राज है उसकी।
हम्म। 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 हम्म तमाम जा जांच भी हुआ है तमाम।
तमाम जांच भी चल रही है, लेकिन अभी तक कोई स्पष्टीकरण नहीं हो पाया है।
नहीं। हम्म।
सही क्या है गलत क्या है अब तो कानून खोजेगा, सही क्या है गलत क्या है अब तो कानून खोजेगा, लेकिन अभी तो पत्नी है सीमा, अभी तो पत्नी है seema sachin की है कथन उसकी, अभी तो पत्नी है seema sachin की है कथन उसकी।
हाँ। क्या बात है। हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
और आखिरी लाइन में एक ऑडियो आया है, मैंने सुना है पाकिस्तानियों का, कुछ गुंडे मवालियों का, वो हमारे देश को जो है धमकी दे रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म धमकी दे रहे हैं।
तो मैं उनको बता देना चाहता हूँ कि पहले तो एक फिल्म जाके देख लेंगे, वो गदर तो देख ही लेंगे।
हम्म। गदर। हाँ।
एक प्रेम युगलों का फिल्म आया था जिसने अमेरिका, जिसने जो है अ, पाकिस्तान में जाके अपनी बीवी को लेकर चला आया था और बोला था कि एक आशिक, इस फिल्म को बताने का मेरा सिर्फ इतना ही मतलब है कि सिर्फ एक आशिक ही काफ़ी है पाकिस्तानियों को जवाब देने के लिए।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
इसलिए मैं ये बता देना चाहता हूँ उन नक्सलियों को, उन गद्दारों को और उन देशद्रोहियों को और उन नापाक इरादों को, जो पाकिस्तान का नाम पाक, पाक का मतलब पवित्र होता है, लेकिन वो पाक हर पार हर बार नापाक इरादे रखते हैं।
हम्म। जी, जी। हम्म।
आखिरी लाइन में उन्होंने जो दिया है ऑडियो में उस पर जवाब दे रहा हूँ उनको।
हम्म, हम्म।
<clears throat> सुना है ऑडियो आया है पाकिस्तानियों का कुछ, दिए भारत को जो धमकी जिनकी औकात नहीं है कुछ, दिए हैं भारत को धमकी जिनकी औकात नहीं है कुछ।
हम्म। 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 हम्म।
और उनको एक और संदेश है, जो देगा न्याय भारत तुम उसे स्वीकार कर लेना।
हम्म। हम्म।
सुन लो उन गुंडों, उन मवालियों जो भारत देश को धमकी दे रहे हो।
हम्म।
ये उत्तर प्रदेश अंबेडकर नगर का एक भोजपुरी और लोक गायक मान लीजिए या एक छोटा सा व्यक्ति मान लीजिए संदेश दे रहा है तुम्हें कि जो भारत की बात कर रहे हो, जो देगा न्याय भारत तुम उसे स्वीकार कर लेना, मिटा देंगे नहीं तो हम, मिटा देंगे नहीं तो हम यूपी वाले ही तेरा सब कुछ, मिटा देंगे नहीं तो हम यूपी वाले ही तेरा सब कुछ।
हम्म। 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 आहा। हम्म।
इसलिए पूरे भारत की बात मत करना, यूपी वाले ही हम तुम्हारे लिए काफ़ी हैं।
खाली यूपी।
जिस दिन भारत की बात आ गई उस दिन तुम निस्तना नाबूद हो जाओगे।
हाँ।
इस भारत के नक्शे से, दुनिया के नक्शे से पाकिस्तान का नाम मिट जाएगा।
हाँ। हाँ।
शुक्र करो कि हम लोगों का स्नेह और प्यार दुलार बना हुआ है।
हाँ।
जय सियाराम, जय हिंद, भारत माता की जय।
चलिए मित्रों, चलिए अब हम थोड़ा सा lakshmina kushvaha जी से भी जानने का प्रयास करेंगे, क्योंकि इनका भी जो है कुछ न कुछ राय जरूर होगा। स्वागत करते हैं।
धन्यवाद। और जितने भी दर्शक मुझे देख रहे हैं सबको दिल से प्रणाम है।
जी अभी भाई साहब आपके जो सहगायक हैं ये अपनी राय रखे और खूब दहाड़े हैं पाकिस्तान को, आपकी क्या राय है?
जी। बिल्कुल। मेरी भी यही राय है, मैं क्या कहूँ,
क्या कहेंगी सीमा भाभी के बारे में बता दीजिए कुछ।
मैं कुछ ज़्यादा ना बोल
क्या भाभी समझती हैं या जासूस?
अभी तो मैं कुछ कह नहीं सकती क्योंकि ये तो सरकार, सरकार तय करेगी और जांच करने के बाद ही पता चलेगा कि वो भाभी है या फिर जासूस हैं।
हम्म।
ये मैं नहीं कह सकती वो क्या है।
फिर भी सचिन ले आया है पाकिस्तानी दुल्हनिया, कुछ कह दीजिए, दर्शक सुनना चाहते हैं।
हाँ तो मैं गाने के माध्यम से सुना दूं दर्शकों को।
हाँ, हाँ, सुनाइए।
seema Haider आई गईली छोड़ पाकिस्तान हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान में सोशल मीडिया पर मचल हाहाकार, हिंदुस्तान में सोशल मीडिया पर मचल हाहाकार।
केहू जासूस कहे, केहू कहे पबजी इनका मानवा में, सीमा के मानवा में चलता ना जाने का विचार इनका मानवा में, चलता ना जाने का विचार।
अच्छा, ये विचार आज तक लोग जान नहीं पाए। बताइए, हमारी सुरक्षा एजेंसियां जो जांच एजेंसियां जो जांच की, एटीएस ने जांच किया, लेकिन कोई उनके मन में क्या चल रहा है कुछ मिला ही नहीं किसी को।
जी अभी नहीं मिला है, लेकिन कोशिश जारी है तो ज़रूर है कि मिलेगा ही।
अच्छा, मिल जाएगा।
बिल्कुल।
तो चलिए मित्रों, अंबेडकर नगर जिले से दो गायक गायिका हमारे साथ जुड़े थे। एक मेजा तहसील प्रयागराज की निवासी हैं और भाई साहब जो है अंबेडकर जिले के स्वनिवासी हैं। आ, seema Haider से संबंधित हम इन कलाकारों की राय जान रहे थे, क्योंकि आज कर आजकल कलाकार जो है एक ऐसा वीणा उठा लिए हैं कि हर सामाजिक मुद्दों में आ जाते हैं, गाना गा देते हैं, सामाजिक संदेश दे देते हैं। क्या है राय आपकी, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।